Hi! Welcome to Bookbox. Don't forget to subscribe and tap the bell icon to get our latest videos. चार मित्र Bookbox द्वारा पुनर कथित किसी भी शहर से बहुत दूर एक जंगल था, जहां सभी जानवर और पक्षी मिल जुल कर शान्ती से रहते थे. इसी जंगल में चार गहरे दोस्त रहते थे. एक हिरन, एक कच्चुवा, एक कववा और एक चुवा. वे हर शाम मिलते और दिन भर की घटनाए एक दूसरे को सुनते सुनाते. लेकिन एक दिन, हिरन बहुत डरा हुआ था. शिकारी, सब जगह जाल बिछा रहे हैं. क्या हमारे बचने का कोई उपाए है? हाँ है, कववा बोला, जैसा की हमारे चूहे मित्र को मालूम है. कववे ने जो देखा, बताना शुरू कर दिया. अभी उस दिन, मैंने बड़ी ही अनोखी चीज देखी. कबूतरों का एक जुंड किसी शिकारी के जाल में फंस गया था और अपने पंक तेजी से फड़ फड़ा रहा था. तब ही अचानक सब कबूतरों ने मिलकर जाल को अपनी चूँच में पकड़ा और आकाश में उड़ गए. और वे गए कहाँ? जीधे हमारे मित्र चूहे के पास जिसने अपने तीज दांतों से कुतर कर जाल के टुकड़े टुकड़े कर दिये. और कबूतर आजाद हो गए. वे हमारे मित्र के प्रती बहुत कृतज्य थे. कहानी सुन लेने पर हिरन का होसला बढ़ा. वह पानी की खोज में गया. इस बीच ये तीनों मित्र जंगल के फल, यहां की जाडियां और पत्तियां कुतरने लगे. अपने मित्र हिरन के लौठने की प्रतीक्षा करते हुए, वे देर रात तक बाते करते रहे. किन्तु हिरन का कुई पता न देख, मित्र चिन्ता में पड़ गए. सुबर, जब और सभी हिरन को पुकारते रहे, कववा हर दिशा में उड़ता हुआ, उसे खोजता रहा. एक सूनी जगह पर उसने हिरन को देखा, उसका पैर जाल में फसा हुआ था. चिन्ता मत करो, उसने शान्ती से कहा, हम कुछ उपाए करेंगे. कववा तेजी से अपने मित्रों के पास लोटा. कचुवे को एक उपाए सूझा, उसने कहा, चुछे, जल्दी से कववे की पीट पर चड़ जाओ. और वे उड़कर हिरन को बचाने चले. बिना समय गवाए, चुछे ने जाल को काट डाला. उसी वक्ट, परिशान कच्छुआ भी वहाँ पहुँच गया. हिरन चिल्लाया, तुम यहां क्यों आए? अगर शिकारी लोट आया, तो तुम कभी नहीं भाग सकोगे? और शिकारी आ ही पहुँचा. उसके पैरों की आहट सुनकर वे सब भाग गए. लेकिन कच्छुआ पीछे रह गया. शिकारी ने उसे उठाया और एक लकडी से बांध कर कंधे पर ढो लिया. अरे नहीं, मेरे कारण बेचारा कच्छुआ मुसीबत में है. हिरन ने कहा, अचानत हिरन ने छलांग मारी और रास्ते के निकट तालाप की ओड़ दोड़ा. वह वहाँ एक दम निश्चल लेट गया, जबकि कववा उसको चोंच से मारने लगा. जब शिकारी ने हिरन को उठाने के लिए कच्छुए को नीचे गिराया, चुहे ने तेजी से उसके पैरों की रसी कुतर कर कच्छुए को आजाद कर दिया. जियो ही कच्छुआ पानी में फिसला, हिरन झपक कर खायब हो गया, और कववा फर से उड़ गया. शिकारी भाय से काप उठा, उसने किसी भी जानवर को फिर से जिन्दा होते हुए कभी नहीं देखा था. उसने सोचा, यह जंगल भुता है और अपने प्राण बचा कर भागा. चारों मित्र वापिस लोटाए और एक बार फिर वे एक साथ रहते हुए खुश थे. क्यां मैं लुग्छा अपने खिर वेरा को जासे मैं लजब की नहीं रहते हुए.